आइनेक्सच डेटाइप इस लॉंग डेटाइप जैसे इंटीजर वाइन सुवाइप आई हो आपका अपका छिस्तर ख़ना पॉस्वरी हमाई की रिंटिजर घर यह पूराइट आप देटा इस्टों करें इसके स्केस में मैक्सिमूम डिट्स की तने हैं तेन डिट्स अब है लेवल हैं लाइक किसी पर्टिकॉलर से चीजिसे में आपको लाइट का स्पीड रपिजेंट करना है इस case में जो new number जननेट होगा या data जननेट होगा काफी lengthy amount data होगा इस type के situation में आप यूर्स क्या करो होगे long data types for example suppose that गर आपको आपको आज total years कितने मझे count करना है how many seconds are available in 2000 years total years कितने आपको 2000 इनको convert किसमें करना seconds में तो seconds में convert करने इस पहले आपको पता हुना थी सबसे पहले convert किसमें करेंगे days तो total days कितने होगे approximately something 365 days each year then सभी days के respect में days के अंदर again days को convert किसमें करें month में तो सभी years के respect में also already मैं directly days में convert कर चुक है then days को again hours में convert करने लिए हार्स कितने हो इस case में 24 hours in each day then hours के बाद just इसको convert किसमें करेंगे minutes तो minutes की case में क्याएगा 60 60 के just बाद again seconds में convert करो then again 60 गर milliseconds में 90 seconds में convert करना then multiply किसमें सब्सक्राइब हो लाइक है 1000 इस case में calculation create होगा new value हो सकता है इंटियर में represent करना पॉसिल नहीं इस टाइप के situation आप यूज कर सकते हैं long data type जबकि integer और long दोनों के यंदर only integer type के content system करना पॉसिल है ओल्यटी डिसक्राइब कर सकते हैं what is the size of long longer size के always 8 bytes it will take 8 bytes अगर मैं write down करता हम लाइक है long x equals to 10 इसके सब्सक्राइब की बात करना 10 का by default type के हो इंटियर हो इंटियर टाइप का data implicitly compiler के through long format में convert करना पॉसिल है same as other possible case क्या हो सकते है like long x equals to 10 L it is also valid इसके सब्सक्राइब किस टाइप का long और assignment के समूरा long है long के अंदर कभी float या double type का value assign करना पॉसिल नहीं सब्सक्राइब 2.5 इसके सब्सक्राइब का टाइप का double assignment के समूरा है long में compile time error possible loss of precision found double required long तो इसके सब्सक्राइब क्या होगा type casting into long this is a way of using long data type similarly आपका अभी other data types के है like a float double boolean and characters इसके सब्सक्राइब करें इसके सब्सक्राइब करें हो इसके सब्सक्राइब नेक्स वन इसके प्रीविज के सब्सक्राइब इसके सब्सक्राइब करना पूसर था नॉट रियल नमर और फोटिंग पॉइंप्ट नमबर वाट्सक्राइब किसी पर्टिक्राइब इसके सब्सक्राइब करें इसके सब्सक्राइब करें अब फ्लोट के के अंदर इंटीर या लॉंग टाइप का वैल्यू डारेक्ली असाइन करना पॉसिबल है फ्लोट एकसे सब्सक्राइब यूट नमर केस फ्लोट अधर डिकलेशन फ्लोट एकसे सब्सक्राइब का वैल्यू टाइप का तॉप यह डवल टाइप और आशाइनमेंट किसमोरा है फ्लोट में डवल के रिस्पेक्ट मात करें तो डवल का साइज क्या हो जनली एडवाइटS 4 वाइटS इनने के रैंज हुआइज भी कैसे है सेम रज़ों दीफरेंट डिफरेंट रेंज कंपाइड्स टाइम एर्र इस के सायनुट करेंट तिया रहेगा अधर डिकलेशन, चेक इट, फ्लोट एक से क्वेस्ट में से इस केस में, डेसीवल नमबर है, डेसीवल नमबर फ्लोट में डारेक्ट्ली असाइन करना पॉसल नहीं, जस्ट असाइन करने के प्रॉपर अप्रोच करने के टू, फिर्स्ट नम आजदर यूजिंग टाइप कास्टिंग, इन्फॉर्मेशन डावल इसको फ्लोट में टाइप कास्ट करने के असाइन करना पॉसल हो, फिर्स्ट भी, 2.5, अधर पॉसल भी गया है, वन मोर केस, एप लाइंग, फ्लोट क्वालिफायर, निस 2.5 करना पॉसल हो, और अपर केस में भी यूज करना पॉसल होगा, जस्ट एप, इस वैलिड, तियर, इस वेव फ्लोट डेटा था, तो है मैं टबल, अगर आपको काफी लेंदी एमांट डेटा इस्टो कराना है, फ्लोट के केस में डेटा, डेसीमल के बाग, 0.33, जस्ट मैंने आपको उता है था, अगर आप 1 को 3 से डिवाइड करते हो, तो डेसीमल के केस में 1 को 3 से डिवाइड करने पर रिजल्ट क्या आएगा, 0.333, पर्टिकुलर केस में डेटा आपको किसे डेसीमल प्लेस तक एक्यूरेसी रिक्वाइड है, अगर आप फ्लोटिस करो तक हो, तो डेसीमल के जस्ट बाग, एक्यूरेसी कपतर प्रवाइड करें, अप्टू 6 डेसिमल प्लेसे, दिवाइड की केस में, अप्टू 12 डेसिमल प्लेसे, जस्ट आफ्टर पॉइंट, जस्ट अप्टर पॉइंट, float and double type remaining property casing almost same next session just discuss करों about boolean types